C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर 119 Sabaq सोलह। ड्रामा, Aqlmand Machhera। किरदार, बादशाह सलामत, वज़ीर आज़म, दारोगा, मछेरा, दरबान और सिपाही। पर्दा उठता है। बादशाह सलामत।
वज़ीर आज़म, दावत का सारा इंतज़ाम ठीक है ना?
वज़ीर आज़म।
जहांपना, तकरीबन सब ठीक है, बस दावत के लिए मछली नहीं मिल सकी। दो दिन से समंदर में सख्त तूफान आया हुआ है, एक भी मछली नहीं पकड़ी जा सकी।
बादशाह सलामत अफसोस के लहजे में।
यानी शाही दावत और बगैर मछली के। लोग क्या कहेंगे? जरा सोचिए तो, जिस दावत में मछली ना हो वो भी कोई दावत हुई? वजीर आजम कुछ कीजिए, मछली जरूर होनी चाहिए।
वज़ीर आज़म।
आलम पनाह, मैंने चारों तरफ सिपाहियों को भेजा है और ऐलान भी करा दिया है कि जो भी शाही दावत के लिए उम्दा और ताज़ा मछली लाएगा, मुंह मांगा इनाम पाएगा, मगर अभी तक कोई नहीं आया है।
बादशाह सलामत।
क्या सारी मछलियां समंदर की तह में जा छुपी हैं? क्या मछलियों को खबर हो गई है कि माँ बदौलत के यहां दावत होने वाली है और उनका लुकमा बनाया जाएगा?
वज़ीर आज़म।
हो सकता है जहां पनाह का ख्याल दुरुस्त हो।
बादशाह सलामत।
अफसोस, बादशाह होकर मैं मछलियां हासिल नहीं कर सकता। बगैर मछलियों के भी भला कोई दावत होती है?
सफ़ा नंबर 120। दारोगा अंदर दाखिल होता है और आदाब बजा लाता है। दारोगा।
आलम पनाह, अभी अभी एक मछेरा ताज़ा मछली लेकर हाजिर हुआ है। क्या उसे आपकी खिदमत में हाजिर किया जाए?
बादशाह सलामत खुश होकर।
जरूर जरूर, फौरन हाजिर करो। अगर ये मछेरे ना होते तो बादशाहों के दस्तरखान तक मछलियां कैसे पहुंच पाती?
वज़ीर आज़म।
आलम पनाह दुरुस्त फरमाते हैं। मछेरे बहुत मेहनती होते हैं। शाही दस्तरखान की रौनक उन्हीं के दम से है।
सफ़ा नंबर 121। मछेरा सर पर एक टोकरा रखे दाखिल होता है। साथ में दारोगा है। मछेरा टोकरा उतार कर बादशाह के सामने रख देता है। जमीन को चूमता है और फिर हाथ बांधकर खड़ा हो जाता है। बादशाह सलामत ताज़ा मछली देखकर बहुत खुश हुए।
वाह मियाँ मछेरे, खूब मोटी ताजी और उम्दा मछलियाँ लाए हो। माँ बदौलत बहुत खुश हुए। बोलो, इसकी क्या कीमत मांगते हो?
मछेरा।
अन्नदाता, जान की अमान पाऊँ तो अर्ज़ करूँ।
बादशाह सलामत।
तुम जरा भी ना घबराओ, जो भी कीमत मांगोगे मिलेगी। बादशाह जो कुछ जबान से कहता है, उसको ज़रूर पूरा करते हैं। बोलो, क्या मांगते हो?
मछेरा।
अन्नदाता, इस मछली की कीमत सिर्फ़ सौ कोड़े।
बादशाह, वज़ीर और दारोगा हैरत से एक दूसरे का मुँह तकने लगते हैं। बादशाह सलामत।
मियाँ मछेरे, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है।
वज़ीर आज़म।
आलम पनाह, मालूम होता है आपके रौब और खौफ के मारे बेचारे की अक्ल मारी गई है।
सफ़ा नंबर 122 मछेरा।
खता माफ़, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं सौ कोड़े से एक भी कम न करूँगा। अभी आपने फरमाया था कि बादशाह जो कहता है वो पूरा करता है। बस अन्नदाता, मेरी पीठ पर कोड़े लगाने का हुक्म दे दीजिए।
बादशाह सलामत। वज़ीर आज़म के कान में कहते हैं।
ये तो अजब आदमी है। बहरहाल हमको अपना वादा पूरा करना है। जल्लाद को हाजिर किया जाए, मगर कोड़े बहुत धीरे धीरे लगाए जाएँ, ताकि मछेरे को चोट न लगे।
वज़ीर आज़म दारोगा से।
जल्लाद को हाजिर किया जाए।
दारोगा चला जाता है और जल्द ही जल्लाद के साथ वापस आता है। जल्लाद के हाथ में चमड़े का कोड़ा है। बादशाह सलामत।
इस मछेरे की पीठ पर सौ कोड़े लगाए जाएँ।
जल्लाद धीरे धीरे कोड़े मछेरे की पीठ पर मारता है और गिनता जाता है।
एक, दो, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास।
मछेरा।
भाई जल्लाद, जरा ठहरो, मेरा एक साथी और है, बाकी कोड़े उसके हिस्से के हैं।
सफ़ा नंबर 123 बादशाह सलामत मुस्कुराते हुए।
अच्छा, क्या इस दुनिया में तुम जैसा कोई दूसरा बेवकूफ़ भी है? कौन है वो? कहाँ है? हाजिर करो ताकि उसका हिस्सा जल्द दिया जाए।
मछेरा।
अन्नदाता, वो कोई दूसरा नहीं, वो आपके महल का दरबान है।
बादशाह सलामत हैरत से।
मेरे महल का दरबान? हैं? वो कैसे?
मछेरा।
आलीजा, बात ये थी कि दरबान मुझको अंदर आने ही नहीं देता था, जब तक कि उसने मुझसे वादा न ले लिया कि मुझे इस मछली की जो भी कीमत मिलेगी, उसमें से आधा उसका हिस्सा होगा।
बादशाह सलामत।
दरबान को हमारे हुजूर में फ़ौरन हाजिर किया जाए।
दरबान को चंद सिपाही पकड़ कर लाते हैं। दरबान खौफ के मारे थर थर काँप रहा है। बादशाह सलामत।
इस बेईमान, रिश्वतखोर दरबान की पीठ पर पचास कोड़े कस कर लगाए जाएँ और इसको नौकरी से निकाल दिया जाए।
मछेरा से मुखातिब होकर।
माँ बदौलत, तुम्हारी अक्लमंदी से बहुत खुश हुए। वज़ीर आज़म, मियाँ मछेरे को अशरफियों की थैली इनाम में दी जाए।
मछेरा ज़मीन चूमता है, पर्दा गिरता है। सफ़ा नंबर 124 मश्क, लफ्ज़ और मानी।
जहाँ पना,
दुनिया को पनाह देने वाला बादशाह।
आलम पना,
बादशाह।
आली जाह,
बड़े मर्तबे वाला।
अन्नदाता,
रोजी देने वाला मालिक।
रौब,
दबदबा, डर।
जल्लाद,
कोड़े मारने वाला, फांसी देने वाला जालिम।
जान की अमान पाना,
जान बख्शने की दरखास्त करना।
अक्ल मारी जाना,
नासमझी की बातें करना।
रिश्वतखोर,
रिश्वत लेने वाला।
अजीब।
अनोखा, निराला। गौर कीजिए।
इस ड्रामे में आपने बादशाह, वज़ीर आज़म, दारोगा और मछेरे वगैरह की आपसी बातचीत को पढ़ा। इस तरह की बातचीत को मकालमा कहते हैं।
सफ़ा नंबर 125 सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, दावत के लिए मछली क्यों नहीं मिल सकी?
दो, दारोगा ने बादशाह को क्या खुशखबरी सुनाई?
तीन, वज़ीर आज़म ने मछली हासिल करने के लिए क्या ऐलान किया?
चार, दरबान को सजा क्यों मिली?
पाँच, मछेरे ने मछली की क्या कीमत मांगी?
छः, बादशाह ने मछेरे को इनाम में क्या दिया? दिए हुए मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
जान की अमान पाना, अक्ल मारी जाना, थर थर कांपना।
इस Sabaq में लफ्ज़ बेईमान दो लफ्ज़ बे और ईमान से मिलकर बना है। इसी तरह बे लगाकर छह अल्फाज और लिखिए। सफ़ा नंबर 126 पढ़िए, समझिए और लिखिए।
दो दिन से समंदर में सख्त तूफान आया हुआ है। मैंने चारों तरफ सिपाहियों को भेजा है। ताज़ा मछली देखकर बहुत खुश हुए। इन जुमलों में आया हुआ है, भेजा है, खुश हुए बतौर फेल माजी इस्तेमाल हुए हैं, जिनसे गुजरे हुए ज़माने का पता चलता है। गुजरे हुए ज़माने को माजी कहते हैं।
यहाँ दिए गए जुमलों से फेल माजी चुनकर खाली जगह में लिखिए।
एक, दावत के लिए मछली नहीं मिल सकी। दो, अभी तक कोई नहीं आया। तीन, सारी मछलियां समंदर की तह में जा छुपी हैं।
यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं जिनमें बादशाह और वज़ीर आज़म और मछेरा है। हर तस्वीर के आगे उस शख्स के कहे हुए दो दो जुमले लिखिए। सफ़ा नंबर 127। यहाँ दो खाने दिए गए हैं, एक खाना जमा और एक खाना वाहिद का है। दिए हुए लफ्ज़ों के वाहिद लिखिए।
इंतज़ामात, ऐलानात, इनामात, ख़यालात, खिदमात, मालूमात, खिताबात।
सफ़ा नंबर 128। खुशखत लिखिए।
वज़ीर आज़म, दारोगा, अजीब, आलीजाह, हुजूर।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़, एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.